So very good evening to everyone. आइए चर्चा करेंगे इस संसार के सिस्टम पर या माया पर, या ये संसार क्या है और ये किसने बनाया है और इसकी स्क्रूटनी कैसे की जाए। इसकी स्क्रूटनी करते हैं संसार की। जैसे मान लीजिए आप पेपर देते हैं, पेपर ठीक नहीं होता है तो उसकी स्क्रूटनी कराई जाती है, दोबारा दिखाया जाता है। वैसे इस माया की स्क्रूटनी करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूँ, ये जो माया है इसका नेचर इनस्क्रूटेबल है, इसको कोई इसकी स्क्रूटनी नहीं कर सकता, ये इतने दिमाग से बनाई गई है। माया मतलब तुम जो भी कुछ अपने सेंसेस से देखते हो, सुनते हो और समझते हो और जो सूंघते हो और जो खाते हो, वो सब माया है। ठीक है, यहाँ सिस्टम में <clears throat> कुछ भी हकीकत नहीं है, सब एक सपना है और हाथ में कुछ नहीं आता है, उसे ही माया कहा जाता है। <clears throat> ठीक है, जो हाथ में ना आया उसको कहा है माया। तो इस प्रकार से एक डायलॉग भी बन सकता है। तुम इस सिस्टम की कितनी भी स्क्रूटनी कर लो, तुम इसकी जड़ पे कभी नहीं पहुंच पाओगे। बनाने वाली, इसको बनाने वाली प्रकृति कहा जाएगा। बनाने वाली प्रकृति का बेहद खूबसूरत है मुझे लगता है। अगर इसको इस तरीके से समझो जैसे कि कोई स्त्रियां होती हैं, मान लीजिए कोई सुंदरियां हैं, बहुत सारी स्त्रियां विश्व में बहुत सारी सुंदर हैं, ऐसी सुंदर सुंदर स्त्रियों को बना के सिस्टम ख़त्म कर देता है। तो इसको बनाने वाली स्त्री कितनी सुंदर होगी या प्रकृति कितनी सुंदर होगी या अद्भुत होगी, कितनी दिमागदार होगी या कितनी होशियार होगी, क्या इंटेलिजेंस लेवल होगा, क्या माइंड होगा, इसकी तो कल्पना ही करना असंभव है। <clears throat> ठीक है, इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। जब हम ऐसे ही संसार को देखें, सुंदर समुद्र, पेड़ पौधे, या दुनिया भर का बना रखा है, तो जो बनाने वाली होगी वो कैसी होगी, उसका नेचर क्या होगा, उसका माइंड कैसा होगा, इसकी स्क्रूटनी करना तो बड़ा ही डिफ़िकल्ट काम मालूम दे रहा है। लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे इसकी स्क्रूटनी करो। <clears throat> माया की स्क्रूटनी का मतलब है कि तुम अपने माइंड की स्क्रूटनी करो। वैसे तुम इसकी पहले एक एनालिसिस करो, सिस्टम में क्या हो रहा है। सिस्टम में चीज़ें आ रही हैं, बन रही हैं और जा रही हैं। राजा आते हैं, उनका एक महल खड़ा होता है, महल बनता है, आम आदमी के घर खड़े होते हैं, आते हैं, फेज़ वाइज कुछ ना कुछ चलते रहता है सिस्टम में। आज कोई आया, कभी कोई आया, भारत को ही लो, कभी वैदिक काल था, कभी मुग़ल आए, कभी अंग्रेज आए, सब आते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, सब अपने अपने इमारतें बनाते जा रहे हैं तरह तरह की, और थोड़े समय बाद वो ख़राब हो जाती हैं या टूट जाती हैं, फिर नया सिस्टम। तो माया का जो खेल है वो ये है कि माया की अगर स्क्रूटनी का पहला पॉइंट अगर देखोगे बारीकी से, तो माया अपने डिस्ट्रक्शन में खुश होती है। ठीक है, ये इसका नेचर है। ऐसा तुम, तुम अपने आप को कभी नहीं मारते, तुम्हें कोई मारने आएगा तुम बचाओगे, ठीक है, तुम कहोगे मुझे बचा, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। लेकिन माया उल्टी है, माया अपने आप को मारती है, अपनी बनाई हुई चीज़ों को उखाड़ती उजाड़ती है और उसमें आनंद लेती है, बीमारियां पैदा करती है, सैकड़ों करोड़ों मर जाते हैं, उसी में कुछ आनंद ले रही है।
<clears throat> यहाँ किसी की भावनाओं की कोई कदर नहीं है। मज़दूरों की हालत तुम देख ही रहे हो, किसी को कोई मतलब नहीं। मतलब ये मैं उस इस तरीके से नहीं कह रहा हूँ, इस तरीके से कह रहा हूँ, तुम किसी को भी देखो, सैकड़ों करोड़ों साल से यहाँ भूखे नंगे ऐसे घूम रहे हैं, गरीबी, असीमित गरीबी, बीमारियाँ यहाँ फैली हुई हैं, लेकिन ज़रा भी दया नहीं है। किसी को दया आती है ना, सिस्टम को कोई दया नहीं है, सिस्टम कहेगा मार दो। तो इसका मतलब बड़ी बेरहम है प्रकृति, <clears throat> अगर इसको देखा जाए बड़ी बेरहम है, ठीक है। तो माया क्या है, बेरहम टाइप की लग रही है कि मतलब तुम कितनी भी कोशिश करो, तुम कितनी भी मुसीबत में हो, कितना भी पुकारो भगवान को मदद के लिए, पर वो कुछ नहीं सुन रहा ना। माया में कुछ ना तुम्हें कुछ सुन रहा है ना कुछ हो रहा है। कई बार तुम सोचते भी हो कि कैसा सिस्टम है, कितना मैंने किया, बहुत सारे लोगों का भगवान पे विश्वास उठ गया इस माया की वजह से। तुमने कितना प्रयास किया ये करने का वो करने का, लेकिन तुम इसकी स्क्रूटनी नहीं कर पाए। तुम अगर इसकी एनालिसिस करना शुरू भी करोगे कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, तो किसी रिजल्ट पे ही नहीं पहुंचोगे। अगर तुम इधर से शुरू करोगे तो उधर पहुंचोगे, उधर से शुरू करोगे फिर वापस वहीं पहुँच जाओगे। तुम्हारी समझ में नहीं आएगा कि ये इसका क्या करें, ये किस तरीके से काम करता है सिस्टम, ये क्या है, ये नौकरी कमाना, पैसा करना, घर बनाना, बेबी बच्चे, ये वो बनाओ, आलू बनाना, ये बीमार, आज वो, ये आज ये आज वो, क्या है ये सब? ये कभी ख़त्म ही नहीं होने वाला है। ये काम ख़त्म करो, पचास नए काम शुरू हो जा तुरंत, ये करना आज वो करना आज वो करना, अच्छा अच्छा ये कल ये करेंगे, कल ये करेंगे, परसों ये करेंगे, नरसों ये करेंगे, अच्छा उसने ऐसा कहा, उसने ऐसा किया, ऐसा किया, अब उससे ऐसा कहूँगा, ऐसा करूँगा, वहाँ ऐसा करना है, ऐसा करना है। यहाँ के काम कभी ख़त्म ही नहीं हो रहे, कभी ख़त्म हो ही नहीं रहे जी। आप कितनी भी कोशिश कर लो, ठीक है, तो आप कितनी भी स्क्रूटनी करोगे आप किसी नतीजे पर नहीं पहुँचोगे। <laughs> बड़ी भारी की माया है। तुम्हारी काम कभी ख़त्म नहीं होंगे, तुम्हारा क्रोध कभी ख़त्म नहीं होगा, लोभ मोह और तुम्हारे करने वाले काम भी कभी ख़त्म नहीं होंगे। आज ये करना है वो करना है, पता नहीं तुम क्या कर रहे हो, ऐसा लग रहा है जैसे कि जीवन बहुत महत्वपूर्ण बना दिया गया है और तुम्हें हर समय सिस्टम बिजी रखेगा इसी माइक सिस्टम में। और तुम करोगे धरोगे चाहे जो भी, मान लो एक आदमी हुआ, उसने एक मकान बनाया, उसने नौकरी की, बीवी बच्चे पैदा किए, सब मर गए, ख़त्म। <laughs> सौ साल के बाद कोई नहीं, कोई पता ही नहीं कहाँ गया वो मकान और दुकान सब गायब। तो इस नेचर की स्क्रूटनी करो, इस माया की स्क्रूटनी करो और इस पर एनालिसिस करोगे तो तुम पाओगे कि कहीं कुछ है ही नहीं इसकी एनालिसिस करने जैसा। चाहे तुम कितनी भी कोशिश कर लो, तुम कुछ भी कर लो, तुम एक डिजीज़ का इलाज निकाल लो, तुम पोलियो का इलाज निकाल लोगे, तुम टीबी का इलाज निकाल लोगे, तो ये नई बीमारी बना देगी कोरोना। तुम इलाज निकालते निकालते थक जाओगे, पर सिस्टम नहीं थकेगा नई चीज़ें बनाते बनाते <laughs> तुम्हें पका देगा ये। यही इसकी खासियत है। तुम्हारा जीवन ये सब सोचने में ही मजबूर कर देगी तुमको। तो इसकी स्क्रूटनी कहाँ तक करोगे? <clears throat> तो बेहतर है कि हम इसकी स्क्रूटनी ना करें। अब दूसरा तरीका देखो। <laughs> अब इसका एक तरीका, जब अगर तुम वास्तव में थोड़ा विद्वान हो जाओगे तो इस सिस्टम को ठीक करने में अपनी ऊर्जा व्यर्थ मत करो, या इस सिस्टम में ज़्यादा दिमाग ना लगाओ, ठीक है ना। तुम क्या करो, अपने ऊपर अपने कंसंट्रेट करो। तुम समझो कि ये संसार नहीं ठीक हो सकता तुमसे, तुम्हारे बस के बाहर की चीज़ है, ठीक है। इसे इसे सही करने में अपना समय बर्बाद मत करो, अपने आप को ठीक कर लो। वो ज़्यादा बेहतर है कि तुम अपने समय का उपयोग अपने ऊपर करो, अपने को जानने में करो कि तुम कौन हो, क्योंकि ये तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा। ये तो सब राम कृष्ण बुद्ध गौतम सब आके चले गए यहाँ से, ये ऐसे ही है, ये तब भी वैसे ही था, ठीक है। तो इसकी स्क्रूटनी करना इतना आसान नहीं है, और इसकी स्क्रूटनी में समय बर्बाद करना भी अक्लमंदी नहीं प्रतीत हो रही है। तो थोड़ा बुद्धिमान बनो, ठीक है, और अपने को खोजो, <clears throat> इस माया में मत उलझो। <clears throat> चलो, thank you.